अगर आप भी गर्दन, कंधे और सर्वाइकल के दर्द से परेशान है ना दोस्तों, तो आज मैं आपके साथ जो नुस्खा शेयर कर रही हूँ इसके साथ साथ कुछ ऐसी एक्सरसाइज बताऊंगी जिनको भी गर्दन में दर्द रहता है, शोल्डर में दर्द रहता है या फिर गर्दन से शोल्डर में होते हुए और पूरे हाथ में दर्द रहता है। अगर आपको इस तरह की समस्या है ना तो आप ये नुस्खा भी आजमा लेना कुछ दिन, और साथ के साथ जो एक्सरसाइज इसमें मैं बताने वाली हूँ ना वो तो एकदम ही बढ़िया एक्सरसाइज है दोस्तों। आपके हाथ का दर्द पूरी तरह से गायब हो जाएगा। मैंने पहले भी इस तरह के नुस्खे शेयर किए हुए हैं, उनमें बहुत ही ज़्यादा जो है अच्छे अच्छे कमेंट आते हैं कि इस एक्सरसाइज से हमें बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है। तो आज मैं आपको जो एक्सरसाइज बताऊंगी ये सर्वाइकल के दर्द में भी फ़ायदा करती है, हाथ के दर्द में भी फ़ायदा करती है और जिनके शोल्डर में, जोड़ में अकड़न है, जकड़न है, उसमें भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। तो आप जो है इस नुस्खे के साथ साथ वो ज़रूर आजमा कर देखें जिनको भी इस तरह की समस्या आ रही है। तो आज के नुस्खे के लिए यहाँ पे आप देख रहे हैं दोस्तों, हमारे पास है मेथी दाना। आपको क्या करना है, एक चम्मच मेथी दाना और एक गिलास पानी के अंदर भिगोकर शाम को रख देना है। सुबह जब आप उठेंगे तो ये पूरा का पूरा एक गिलास पानी मेथी के साथ में ही आपको एक बर्तन में डालना है और इसको गर्म होने के लिए रख देना है। गर्म कितना करना है वो आगे आपको मैं दिखाने वाली हूँ। थोड़ी सी देर गैस का फ्लेम फुल रखना जब तक कि इस तरह का उबाल इसमें आता है। उसके बाद में आपको आंच जो है धीमी कर देनी है, गैस का फ्लेम जो है लो कर देना है। स्लो गैस पे जो है इसको आप इतना पकाना, जैसे एक गिलास पानी है ना वो पक पक कर आधा गिलास बच जाए, बस इतना आपको पका लेना है। जब वो आधा गिलास रह जाएगा तो आपको गैस का फ्लेम बंद कर देना है और इसको ढककर इसी तरीके से छोड़ देना है कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट के बाद में आप इसको छान कर ले लेना, या फिर मेथी दाना जो होता है वो पूरा नीचे बैठ जाता है इसके तले में, आप ऊपर ऊपर से जो है इसका पानी निकाल लें। तो मैंने यहाँ पे इस तरह से इसको छाना नहीं है, बस वैसे ही इसका पूरा पानी ऊपर ऊपर से निकाल लिया है। ये आधा गिलास पानी बचा है, जैसे पहले ये फुल भरा हुआ था ना, अभी आधा गिलास है। अब आपको इसके अंदर एक चीज़ और मिक्स करनी है, लेकिन ध्यान ये रखना जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए, यानी कि जैसे नॉर्मल टेम्परेचर का होता है ना उस तरह का हो जाए, एकदम चिल्ड नहीं होना चाहिए। नॉर्मल टेम्परेचर जैसे गर्मियों में पानी रहता है या फिर अभी का आप गुनगुना पानी लगा लें, इस तरह का हो, तभी आपको इसके अंदर एक से दो चम्मच शहद मिक्स कर लेना है दोस्तों। यानी कि हनी इसके अंदर मिक्स करेंगे। हनी जब भी आप लेकर आएँ अच्छे ब्रांड का लेकर आएँ, और साथ के साथ ये नुस्खा आप इस तरीके से बनाकर और इसको आप सिर्फ सप्ताह भर आजमा कर देखना, लेकिन इस नुस्खे के साथ साथ आपको एक्सरसाइज जरूर करनी है। आप सोचे कि सिर्फ नुस्खा हम ले लें, नहीं, दोनों चीज़ें आपको करनी होगी, तभी जो है जोड़ों की आपकी जो जकड़न हो रही है, अकड़न हो रही है, वो भी दूर हो जाएगी। और साथ ही साथ आपके हाथ में दर्द है, गर्दन में या शोल्डर में, पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। दोस्तों, आप एक बार मेरे कहने से इस नुस्खे को आजमा कर देख सकते हो, जिनको भी समस्या है। आजकल जो है ना, हाथ का दर्द, गर्दन का दर्द, शोल्डर का दर्द सभी को बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है दोस्तों। तो उसी को ये जो नुस्खा आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ ना, ये आजमाया हुआ नुस्खा आपको मैं बता रही हूँ। आप इसको आजमा कर सात दिन में ही अपने दर्द में फ़र्क पा सकते हो। और यहाँ तक कि अगर आपने ये एक्सरसाइज कर ली तो पहले दिन ही आपके हाथ का जो दर्द होता है ना, उसमें पूरा फ़ायदा आपको नज़र आएगा और धीरे धीरे करके पूरे दर्द गायब हो जाते हैं। अब यहाँ पे हम एक्सरसाइज भी देख लेते हैं। सबसे पहले एक्सरसाइज में आप अपने हाथों को एकदम सीधा शोल्डर के लेवल में रखना और जो आपके हाथ की हथेलियां हैं, उंगलियां हैं, उनको आपको अपनी साइड एकदम टाइट खींच कर रखना है। हाथ में भी जोल नहीं होना चाहिए, एकदम स्ट्रेट आपको हाथ रखने हैं इस तरीके से और उंगलियों को टाइट रखना है। साइड में ले जाना है इस तरीके से और नीचे लाते समय आपको रिलैक्स करना है। लेकिन जब आप हाथ को सामने टाइट करेंगे तो आपको जो है सांस भरना है अंदर और हाथ को नीचे रिलैक्स करेंगे तभी आपको सांस को छोड़ना है। इस तरीके से आप पाँच से दस बार करें। इसके बाद में जो दूसरी एक्सरसाइज है उसके लिए आपको ये देख रहे हैं, आप अपने हाथ की उंगलियों को पूरा खोल कर रखना है और एकदम टाइट करनी है उंगलियां, हल्की सी मोड़ कर, जो आगे की बोट होती है ना उसको मोड़ कर टाइट करनी है और आपका पूरा शरीर नहीं हिलना चाहिए, सिर्फ आपको हाथ को इस तरीके से करना है। तो इससे क्या होगा, अपने हाथों की जो नसें होती है ना वो एकदम स्ट्रेच होती है। ये भी पाँच से दस बार करना है, दस दस का सेट कर सकते हो। अगली एक्सरसाइज ये होगी, हाथों को एकदम सीधा रखना, शोल्डर पूरे आपके शरीर को, बॉडी को एकदम सीधा रखना है और सामने हाथ भी एकदम स्ट्रेट रख के दोनों अंगूठों को मुट्ठी बीच के मिलाना है और इस तरीके से एकदम पीछे आपके जो दोनों शोल्डर है ना, आगे नहीं झुकना है, पीछे भी नहीं झुकना है, एकदम सीधाई में आपके हाथों को ऊपर ले जाना है इस तरीके से। और ये सेट भी आपको जो है कम से कम पाँच से दस बार करना है। आप ये डिसाइड कर ले पाँच पाँच के सेट कर रहे हैं या दस दस के। इसको दिन में कम से कम तीन बार आप कर सकते हो। पाँच मिनट की भी एक्सरसाइज नहीं है ये और हाथों में तुरंत फायदा मिलता है। और फिर बाद में आपको जो चौथी एक्सरसाइज है उसमें आपको क्या करना है, बॉडी को एकदम सीधा रख के अपने हाथ को इस तरीके से आप देख रहे हैं ना करना है, लेकिन बॉडी नहीं हिलनी चाहिए, सिर्फ आपका जो हाथ है ना कोने के नीचे का, बस उसी को आपको इस तरीके से बाहर की तरफ धकेलना है बस। शुरुआत में जैसे आप पाँच पाँच की सेट कर सकते हो या फिर जैसे एक बार आपने पाँच का सेट कर लिया, दिन में आप एक बार दस का सेट कर सकते हो। पाँच मिनट की एक्सरसाइज है ये चार पाँच, और आपको ये तुरंत फ़ायदा देने वाली है। किसी किसी के हाथ में दर्द होता है ना, एक से दो बार कर लिया तो ही आपको रिलैक्स हो जाता है पूरा दर्द।
और दोबारा नहीं होता है। ये चीज़ आपको यहाँ पे मैं बता देती हूँ, इस तरह का है। अगर किसी को ज़्यादा पुराना है तो आप पंद्रह दिन कर लेना, बस पंद्रह दिन में एकदम जो है आप ठीक हो जाएंगे। लास्ट में आपको इस तरीके से स्ट्रेचिंग ज़रूर कर लेनी है, क्योंकि जब आप शुरुआत में एक्सरसाइज करते हैं ना तो दर्द में हल्का सा ऐसे लगता है, दर्द बढ़ने लगता है, लेकिन एक दो बार कर लेंगे, स्ट्रेचिंग कर लेंगे तो आपको पूरा फ़ायदा जो है मिल जाता है दोस्तों। अगर किसी को सर्वाइकल की या फिर जैसे मैंने बताया शोल्डर में अकड़न जकड़न और दूसरी समस्या, कई बार क्या होता है हम जैसे कई बार गाड़ियों से गिर जाते हैं, चलते चलते गिर जाते हैं, चोट लग जाती है, तो जो है ना इसके दूसरे भी कारण हो सकते हैं दोस्तों। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा समस्या है ना इस तरह की, तो आप एक बार डॉक्टर की राय भी ले सकते हो। कई बार क्या होता है, हम सोचते हैं हमें ये हो रहा है और जैसे हम कई बार गाड़ियों से गिर वगैरह जाते हैं तो उसमें चोट वगैरह आ जाती है और वो काफ़ी समय के बाद जो है ना वो चोट आपको परेशान करने लग जाती है, दिक्कत आने लग जाती है। तो आप जो है उसके बारे में एक बार डॉक्टर से राय ले लेते हैं तो और भी ज़्यादा अच्छा है। लेकिन जिनको कुछ भी नहीं हुआ है, सिर्फ जैसे हम एक करवट सो जाते हैं कई बार या फिर भारी वस्तु उठा लेते हैं उसके कारण, या हल्की फुल्की समस्याएं आ ही जाती हैं, इनके कारण अगर आपको हो रहा है ना ऐसा, तो आप जो है ना ये एक्सरसाइज करके घर में ही अपना दर्द जो है ठीक कर सकते हो, बिना किसी दवाई के और बिना किसी ज़्यादा झंझट के। तो मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूँगी, अगर आपको सात दिन में इससे फ़ायदा लग जाता है तो आप सात दिन कर ले, अगर किसी को ज़्यादा समस्या है तो पंद्रह से बीस दिन आप इसे कर लेना, एकदम बिल्कुल ठीक हो जाएंगे दोस्तों। तो ये था हमारा आज का नुस्खा और एक्सरसाइज। अगर आपको इससे फ़ायदा लगता है तो फीडबैक ज़रूर देना, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके बताना। और मैं चाहती हूँ दोस्तों आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, क्योंकि इस बारे में बहुत सारे कमेंट आते हैं, हमें ये समस्या है, तो सभी को इससे फ़ायदा मिले। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।